कि अलग-अलग ख्षेत्रों से आते हैं, सद्गुरू एक बहुत ही जाने माने आध्यात्मे गुरू और एक बेस्ट सेलिंग लेखक भी हैं, वो इनसानों और परियावरण के साथ गहराई से जुड़े हुए हैं, और दूसरे वक्ता हैं, वो डेवलप्मेंट साइकलोजी के प्रोफेसर हैं, और कॉग्निटिव नियूरो साइंसेस के प्रोफेसर भी हैं पैरिस में, नियूरो प्लास्टिसिटी अभी बहुत ही शुरुवाती स्थर पे है, बहुत शुरुवाती स्थर में अगर देखा जाए, तो नियूरो प्लास्टिसिटी का मतलब है कि हमारे दि इसके कई बहुत ही रोचक प्रभाव हो सकते हैं इनसानों के जीवन पे लेकिन एक व्यापक तरीके से देखा जाए तो आज दुनिया के सामने जो बड़ी चुनावतियां खड़ी हैं कट्टरता के रूप में हम उमीद करते हैं कि नियूरो प्लास्टिस सिटी से इस दिशा में कुछ हमहल निकाल पाएंगे तो आज हम अपने वक्ताओं को के साथ शामिल होते हैं इस चर्चा में मुझे पूरा विश्वास है कि आप लोग इस चर्चा का भरपूर आनन उठाएंगे धन्यवाद कि आप बूदे एस साथ थिशार खिट्चा, कि अविश्वाद विश्वादी प्लिट्स व इस चर्चा का व मुड्चा. आदरनीय सद्गुरू, महामहिम शिंग्जो जी जो की युनेस्को के डारेक्टर जनरल है महात्मा गांधी Institute of Education and Sustainable Development के अध्यक्ष, दोस्तों, भाई और बेहनों मुझे बहुत ही खुशी हो रही है आज के स्कारेक्रम का शुभारंब करते हुए जो की महात्मा गांधी की 150 वी वर्षगाट भी है उनके जन्मदिन की और आहिंसा लेक्चर का आज तीसरा लेक्चर है जिसमें हमारे साथ हम सद्गुरू और प्रोफेसर वॉब के बाचीत को सुनने का हमें सोभागे मिलेगा मैं युनुस्को के प्रती अपना अभारवयर्ट करना चाहता हूँ उनके डारेक्टर जन्रल के प्रती जिनकी सहायता जिनकी मदद और जिनकी लगाता प्रेणा के कारण महात्मा गांधी इंस्टिट जो की एक कैटेगरी वन इंस्टिट हुए वो आज इस मुकाम पे पहुँच गया है कि एक बहुती जाना माना बहुती वेल रिकगनाईस्ट अंतराश्टी संस्थान बन गया है मैं इस इंस्टिटूट के डारेक्टर को भी धन्यवाद देना चाहूँगा जिन्होंने बहुत ही मजबूत नेतरित्व हमें प्रदान किया है और आज उन्होंने इस तीसरे लेक्चर क्या आयोजन किया है आज का टॉपिक है एक शान्ती की संस्कृति की स्थापना करना ये काफी पुराना भी है लेकिन काफी नया भी है पुराना भी है लेकिन इसके बारे में सद्गुरु निश्वित रूप से हमेशा कुछ बहुत ही आधुनिक विचार व्यक्त करेंगे और प्रोफेसर जी भी चुकि हम महात्मा गांधी की 125 वी जन्मतिति मना रहे हैं तो शायद ये स्वभाविक है कि महात्मा गांधी जिन चीजों के लिए खड़े थे हम उनके बारे में फिर से उन चीजों को याद करें उन मूलियों को याद करें अभी हम पिछले वक्ता ने गांधी जी की फिलोसोफी के कुछ बातें बताई लेकिन मैं व्यक्तिक अस्तर पे कहना चाहूँगा कि मैं खुद को उतना इतना बड़ा नहीं मानता कि मैं महात्मा गांधी के बारे में कुछ भी कह सकूँ मैं आपको इमानदारी से कह रहा हूँ ऐसे लोग जिनके पास अनन्त समझ है उन लोगों ने महात्मा गांधी के बारे में बात की है तो मैं उन चीजों को नीचा नहीं करना चाहूँगा लेकिन चुंकि ग्लोबल कैंपेइन की शुरुवात के बारे में एक बात की गई थी महात्मा गांदी के विभिन शिक्षाओं के बारे में जिस तरह की शिक्षा प्रणाली के बारे में वो बात करते थे उसके बारे में उनके द्वारा, उन्होंने शांती के बारे में ज़ा कहा हूं, उनके बारे में, तो मैं सिर्फ एक practical experience आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता हूं, जहां मुझे एक जुडाव महसूस हुआ, उस हिस्से से जहां महात्मा गांधी का भी कुछ जुडाव था, मुझे मौका मिला यह था डर्बन के इंडियन कॉंसलेट साथ आफरिका में सर्विस करने का, डर्बन से 24 किलोमेटर दूर, वहां फिनिक्स सेटलमेंट नाम का एक सेटलमेंट है, कॉलोनी है, सन 1904 में उससे फिनिक्स आश्रम कहा जाता था, महात्मा गांधी ने दो आश्रमों की स्थापना की थी दक्षिन अफरिका में, एक था टॉल्स्टाइफ फॉर्म, जो उत्तर ही हिस्से में था जोहनसबर्ग में, और दूसरा था फिनिक्स में, कॉजुलूना टॉल प्रांथ में, अगर आप दयालूता की चीज़ें देखना चाहते थे, अगर आप कम्यूनिटी डेवलप्मेंट का प्रदर्शन देखना चाहते थे, अगर आप शान्ती के लिए एक वास्तों में एक गंभीर प्रयास देखना चाहते थे, किसी ऐसी जगह में जो लड़ाई जगणों से भरा हुआ था, तो फिनिक्स में मौझूद आश्रम इस चीज़ का सबसे अच्छा उदारण था, वो एक ऐसा सेटल्मेंट था, मेरी जानकारी के अनुसार, वहाँ पे महात्मा गांधी ने अपना पहला एक्सवरिमेंट शुरू किया था, कम्यूनिटी डेवलप्मेंट का अपना पहला प्रयास, शायद जो शुरुवाती कदम मोहंच दासगरम गांधी के महात्मा गांधी बनने की योड़ थे, उनके शुरुवाती कुछ कदम थे उस यात्रा में जो पहले शुरुवाती कदम थे वो शायद फिनिक्स में हुए थे मैंने डर्बन से फिनिक्स तक पता नहीं कितनी अंगेनत यात्राएं की होंगी लेकिन सौ साल बाद भी ये बात 1994 की है और वहां से लेके अभी आप देखे 90 या 100 साल बाद भी आज भी आप वास्ताव में देख सकते हैं कि उस समय महात्मा गांधी वहां पे क्या करने की कोशिश कर रहे थे अपने समय से वो कहीं ज्यादा आगे थे और मुझे लगता है कि वो प्रभाव जो मेरे उपर पड़ा वहां तीन साल रहते हुए वास्तों में उसने मेरे अंदर से किसी और महात्मा गांधी ने कहा का उस बारे में कोई एकाइडमिक रिसर्च करने के मेरी पूरी जरूरत को उसने पूरी तरीके से खतम कर दिया क्योंकि मैं वहां अपनी आँखों से देख सकता था कि उन्होंने क्या करने की कोशिश की कैसे उन्होंने भारती समुधाय और अफ्रीकी समुधाय को साथ लाने का प्रयास किया वह अपने आप में मेरे ले एक बहुत आँख खुलने वाला चीज थी एक करुणा का जबर्दस प्रदर्शन था एक ऐसे समुधाय को बनाने का जबर्दस प्रदर्शन था जो शांती के साथ रहता है तो इतना कहते हुए मैं आप सभी का स्वागत करता हूँ और मैं आपका शुक्रिया दख करता हूँ कि आपने मुझे मौका दिया यहां ने का और मैं सद्गुरू की और प्रोफेसर की बातों को सुनने के लिए बहुत उच्छु कूँख हूँ धन्यबाद आपका बहुत बहुत शुक्रिया महामाहिम भारती सरकार के द्वारा जारी किये गए कुछ पोस्टल स्टैम्स की हम चित्र देख रहे हैं अभी ये डाक टिकेट ये डाक टिकेट भारती सरकार ने आज सुबह जारी किये है भारत के प्रधानमंत्री शिनरेंद्र मोदी ने आज ये डाक टिकेट जारी किरी है आज सुबह नई दिल्ली में महात्मा गांधी की 150 फी जन्म दिवस सी अवर्ष कार्ट को मनाने के उपलक्षमे हम इस अफसर पे एक छोटा सा वीडियो भी आपके लिए प्ले करना चाहेंगे ये वो गाना है जो महात्मा गांधी को बहुत ही ज्यादा प्रिय था ये एक बहुत ही जाने माने फ्रेंच आर्टिस्ट ने ये गाना गाया है ये. बहुत है, ये अविश्ट ने ये बहुत है ये खुछ ने या हुआ है ये थान ये यद्ड़ आर्ट-न महात्मा गांधी कर दो कर दो कर दोग कर दो कर दो फॉटाई पॉटिजने तो three big adh है आई जान तो प्रिम्सीजा झेल अजा की तिब व्राइ़ ए जाने वाईश्न वाजाना तो तेने का ही जे पीद पराई जाने परादूखे उपकर करे तो ये माना अभी माना नान ये वाईश्न वाजाने तो तेने का ही जे पीद पराई जाने रे साकाला लोकामा साखो नेवाने नेंदाना कारे केली रे वाच्या काच्या माना निस्चला राके भना दाना जनानी ये ते नीरे वाईश्न वाजाना तो तेने का ही जे पीद पराई जाने वाईश्न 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 सामद्रीष्टिने रेश्न थ्यावी परश्ट्रीचने मात ते रे जीवा था की असत्या न बोले पारदाना न वाजाले ऑईश्न वाईश्न वाजान तो तेने का ही जे पीद पराई जाने वाईश्न वाईश्न सामद्र estranका अब वो पला गया है जिसका हम सभी को इंतजार था आज हम दो बहुत ही प्रमुख वक्ताओं को यहाँ पे आमंतरित कर रहे हैं सद्गुरु और प्रोफेसर बॉर्स एक शांतिकी संस्कृतिकी स्थापना के उपर मैं डॉक्टर अनन्ता दुरियप्पा को आमंतरित करूँगी किवे आएं और आज के कारेक्रम का मॉडरेशन करें धन्यवाद सर ग्रेगवार बॉर्स को मैं आमंतरित करना चाहूँगे अब ग्रेगवार डेवलपमेंटर साइकालोजी और नियूरो साइन्टिस्ट के प्रोफेसर हैं वे नियूरो कॉग्नेटिव कंट्रोल में कॉग्नेटिव उन्होंने 66 से आदा साइन्टिफिक्स पेपर्स पब्लिश किये हैं और 5 किताबे भी उनकी पब्लिश होई हैं और अंतमे और सबसे महत्वपूर्ण मैं सद्गुरु जी को आमंतरित करना चाहूँगी मंचपे सद्गुरु एक योगी दिविदर्शी मानवतवादी और एक बेस्सेलिंग ऑथर हैं जिन्हें भारत सरकार ने संदोहजार संद्रा में पद्मविभूशन से समानित किया है सप्ट्टा फियर प्राइब जी को इद्टा एक बेस्टा ग्राइब में खराइब एक बारत साथ एक बारत सर्व जिविध फूट्ट एक येश शिविद भरव च्तर फ्कैम इन्सदों कर अज़ूटूआ स्वाब एक बंदोट। प्रु एविदेग एकब एक मेरे ख्याल से हर किसी को इसी पल का इंतजार था कि ये समवाद शुरू हो मैं पहले दो मिनट का समय सद्गुरू को देना चाहूंगा क्योंकि मैं उनको हमेशा बापू कहता हूँ तो मैं चाहूंगा कि सद्गुरू कुछ कहें बापू के बारे में और उसके बाद मैं थोड़ा परिचे दूँगा कि आज किस समवाद को हम किस तरीके से स्ट्रक्चर करने वाले हैं नमश्कारम आप सभी को मेरा नमश्कार महात्मा शब्द कर्थ है एक महान व्यक्ति तो कोई व्यक्ति एक महान व्यक्ति कैसे बनता है ऐसा थब होता है जब कोई व्यक्ति अपनी सीमित पहचानों के उपर उठ जाता है सीमित पहचाने होती हैं अपने शरीर की, अपने समाज की, अपने परिवार की तो ये प्रक्रिया इस सीमित पहचानों से उपर उठना ही एक महान व्यक्ति बनने की प्रक्रिया है तो क्या है महत्मा गांधी बीसवी शताब्दी के एक बहुत ही महान व्यक्ति बने महत्मा गांधी बने हम उन्हें कई रूपों में याद करते हैं लेकिन सबसे महत्मा पूर्ण चीज ये है कि उन्होंने जो प्रयास किया उन्होंने जो मिशन बनाया सबसे दुनिया की ये सबसे बुरी समस्याओं को सुलजानने के लिए जो शांती पूर्ण तरीका उन्होंने खोजा ये प्रयास आज भी जारी रहना चाहिए क्योंकि उन्होंने जो शांती की संस्कृति की कलपना की थी वो आज भी सच नहीं हो पाई है हाँ हम वर्ल्ड वार जो दो विश्वय युद्ध हुए थे बीस्वी शताबदी में हम उससे आगया आचुके हैं लेकिन अभी भी शांती की संस्कृति की स्थापना नहीं हुई है आज भी कई देश एक दूसरे से मुकाबले की और लड़ाई जगडे की बातें करते रहते हैं तो ये मेरा स्वभाग ये है कि आज मैं यहां युनेसको में मौजूद हूँ जिसने एक बहुत ही महत्वपूर्ण भोमी का निभाई है अपने खुद के प्रभाव का इस्तेमाल करने में ताकि शिक्षा के माध्यम से पूरी दुनिया में शान्ती की संस्कृति की स्थापना की जा सके क्योंकि जिस तरीके से हम शिक्षा प्रदान करते हैं और जिस चीज की शिक्षा प्रदान करते हैं जब तक हम उन चीजों में रुपांतरन नहीं लाते, शिक्षक शान्ती की संस्कृति की स्थापना नहीं की जा सकती। बीच बीच में कभी जब लडाईयां रुख जाती हैं, तो ये कोई शान्ती की संस्कृति नहीं है। ये मेरा सुभाग्य है कि आज मैं मौझूद हूँ और मुझे हैं बुलाने के लिए आपका बहुत-बहुत आभार। इन शुरुवाती शब्दों के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद सद्गुरू। सबसे पहली बात तो कि हमारा आमंत्रन स्विकार करने के लिए आपका धन्यवाद, आपका स्केडूल बहुत बीजी रहता है। प्रोफेसर ब्रेगवा आपका भी धन्यवाद क्योंकि मुझे पता ही कि आप पूरी दुनिया में घूमते रहते हैं और आज ही आप सुबह-सुबह पैरिस पहुँचे हैं, आपको जैडलेग भी होगा। लेकिन सद्गुरू ने अभी-अभी कहा कि आभी हम ऐसे मुकाम पे हैं जब बहुत ज़्यादा हिंसा है और हम यह भूल चुके हैं कि पचास-साथ साल पहले ही दुनिया में क्या-क्या चीज़ें हुआ था। तो जो सबसे पहली उल्जन जो यहाँ पे है, देखे जब हम शांती की संस्कृति की बात करते हैं, जब युनेस्को की स्थापना की गई थी, तो इसका उद्देश्य था कि लोगों के अंदर उनके दिमागों में शांती आए। वर्ल्ड हेल्थ और्गनाइजेशन ने एक रिपोर्ट कुछ साल पहले निकाले थी, जिसमें लिखा था कि कई देशों में 25 प्रतिशत बच्छोटे बच्चे, जो की 13 से 15 के उम्रम बेच में हैं, वो किसी न किसी तरह से डिप्रेशन के शिकार हैं, आत्मात्या की दरें ब वर्ला ने कहा था कि कटरता से जुड़े हुए हिंसा की घटनाएं बहुत बढ़ा रही हैं, तो हम शांती की संस्कृति की स्थापना के बारे में सोच ही कैसे सकते हैं, जब हमारे अंदर लडाईयां चल रही हैं, तो हम अपने अंदर वो द्रिण निश्य कैसे पैदा करें तो मैं ये सवाल सद्गुरू से पूछना चाहूंगा और ग्रेगवा जी से पूछना चाहूंगा जो की एमोशनल इंटेलिजन्स की उपर काफी काम करते रहे हैं, कि हम अपने दिमाग को किस तरह से ट्रेन कर सकते हैं, और जो शुरुवाती जरूरते हैं, इससे पहले कि ह जरूरते हम शांती की संस्कृति के बारे में बात भी शुरू करें, शांती पूर्ण इंसानों के बिना निश्चित रूप से एक शांती पूर्ण समाज या देश या दुनिया का निर्माण नहीं किया जा सकता, और सबसे बड़ी बात तो यह है कि जब व्यक्तिगत इंसा के रूप में, अगर हमें ये भी नहीं आता कि हम अपने दिमाग को कैसे शांत रखें, हम अपने अंदर कैसे शांत रहें, तो हम दुनिया की शांती की बात ही कैसे कर सकते हैं। क्योंकि आप दुनिया में जो देखते हैं वो वास्तों में इंसानों की दिमाग में जो चल रहा है उसकी ही एक व्यापक अभिव्यक्ति है डिप्रेशन एक चिंता का विशह है क्योंकि ये मेडिकली डाइग्नोस हो जाता है लेकिन खई दूसरी तरह की हिंसाएं हैं जो व्यक्तिगत इंसानों के दिमाग के अंदर चलते रहती हैं हम इंसानों को बदलने के लिए कुछ नहीं करते हैं लेकिन हमारे पास बड़े-बड़े नारे हैं सड़क पे बड़े बड़े अभियान हो रहे हैं विश्व शांती के लिए ऐसी चीजे नहीं होने वाली क्योंकि जब तक हम शांती पूर्ण इंसानों को नहीं बनाते एक शांती पूर्ण दुनिया बन ही नहीं सकती क्योंकि अगर इंसान ना हो तो दुनिया वास्तों में बहुत बड़ी हैं इंसानों के बिना तो समस्या केवल हम ही हैं आप है और मैं ही समस्या है तो हम इस बारे में क्या कर सकते हैं मेरे जीवन में मेरा पूरा काम ही यही है व्यक्तिगत रुपांतरन क्योंकि वेक्तिगत रुपांतरन के बिना पूरी दुनिया की आजादी जैसी कोई चीज नहीं है क्योंकि दुनिया, समाज, देश ये केवल शब्द है असलियत है आप और मैं, हम अपने अंदर अभी कैसे हैं तो हम शान्ती के बारे में बात कर सकते हैं लोगों से जब उन्हें कहीं ढकेल दिया हो, जब कोई उनकी करीबी चीज खो जाती है जब वो डर में होते हैं, तो वो अलग-अलग मोड्स में चले जाते हैं तो योग की पूरी पधती यही है कि हम अपने अंदर एक शान्ती की केमेस्ट्री बनाए क्योंकि इंसानों का अनुभाव, चाहे वो तनाव हो, या शान्ती हो, या दुख हो, या अनन्द हो हर इंसानी अनुभाव का एक रसायनिक आधार होता है आप में से हर कोई एक तरह का रसायनिक सूप है अब सवाल के वल इत्ता है कि आप एक बढ़िया सूप है या घटिया सूप है माल लिजिये कि सूप बनाने के लिए जिन चीजों की ज़रूरत होती है वो हम यहां मौजूद हर किसी को देते हैं इन में से हर इंसान उसी तरह का सूप नहीं बनाएगा है के नहीं तो हमारे साथ भी यही हुआ है हम सभी के पास वही चीजें उपलब्ध हैं लेकिन हम सभी उसी तरह के इनसान नहीं बने हैं तो क्या सिक्षा का कोई एक खास हिस्सा है जो हमें ये सिखाता है कि इनसान अपनी यादों को कैसे समहाल सके अपनी कलपनाओं को कैसे समहाल सके अपने ध्यान देने की क्षमता को कैसे बढ़ा सके और अपनी इनसानी केमेस्ट्री को कैसे समहाल सके हम व्यक्तिगत रूपों से इंसानों को सशक्त करने के लिए हम उन्हें कुछ नहीं सिखा रहे हैं लेकिन हम बच्पन से उन्होंने यही सिखाते रहते हैं कि दुनिया को कैसे समहला जाए हिंसा के वह लड़ाईयों में नहीं है हम जिस तरीके से इस धर्ती को समहल रहे हैं वही हिंसा है हम जिस तरह से इस धर्ती पे चल रहे हैं वही हिंसा है हमारी जीवन शैलिया ही हिंसा है अगर आने वाली पीडियों में किसी चीज को बदलने की जरूरत है तो पहली और सबसे महत्वपूर्ण चीज ये है कि बड़े पैमाने पे ये प्रयास करना होगा कि हम शांती पूर्ण इंसान बनाएं व्यक्तिगत इंसानों को अपने भीतर शांत होना होगा अपने खुद के सुभाव से अपनी आसपास की परिस्थितियों के कारण नहीं ये साइंस और टेक्नोलोजी है उसी तरह से आंतरिक खुशाली बनाने के लिए भी एक पूरा विज्ञान और तक्नीक मौजूद है दुर्भागे से आज हमारी शिक्षा प्रणालिया इन चीजों के बारे में कुछ नहीं सिखाते हम केवल अपने बच्चों को एक फैक्टरी में डालने में लगे हैं जा हर कोई उसी तरह की चीजों से होके गुजरता है और हम सोचते हैं कि हर कोई उसी शेप में एक जैसा बनके बाहर आएगा लेकिन इनसान ऐसे नहीं बने हैं प्रोफेसर्स आप हमें बताएंगे कि कैसे इनसानी दिमाग का भी आकार बदला जा सकता है हमारे शरीर और हमारे दिमाग के बीच में एक बहुत गहरा संबंध होता है हमारा दिमाग शरीर को जैंतरित करता है लेकिन साथी साथ शरीर में जो कुछ होता है उसके संकेत भी दिमाग तक लगातार पहुँचते रहते हैं तो दोनों के बीच में एक गहरा संबंध है, तो इसी कारण हम दिसरी चीजें जो करते हैं, दिसरे तरह के व्यवहारों में रहते हैं, उससे हमारे दिमाग की असनरचना में परिवर्तन आता है। अगर हम शांती के बारे में बात करें, और कैसे हम एक शांती की संस्कृती की स्थापना कर सकते हैं हर व्यक्तिकत इंसान में, तो एक बहुत ही रोचक चीज है जो हमने देखी है, अगर आप छोटे बच्चों को देखें, नवजाद बच्चों को, तो एक बहुत ही इंट्रे तीसरे तोते से बाचीत कर रहा है और उनमें से एक तोता एक तरह के autistic behavior का production कर रहा है और उसके सामने एक डिब्बा है जिसे वो खोलने की कुशिश कर रहा है और आप एक तीसरे तोते को ले के आते हैं जो बहुत ही स्वार्थी तरीके से पेश आता है तो आप देखते हैं कि जो 6 महीने छोटा बच्चा है वो उस तरह के तोते को चुनता है जो autistic behavior दिखा रहा है तो कि इस बारे में research की गई है कि जब हम इस दुनिया में आते हैं तो क्या हम इस तरह के मन से आते हैं जो पहले ही autistic है तो जो बच्चे पैदा होते हैं वो autistic behavior के साथ पैदा होते हैं तो जिस तरह से बच्चों का विकास होता है जिस तरह से समाज का विकास होता है वो हमारे अंदर उस तरह के व्यवहार का विकास करता है तो मुझे लगता है कि हमें इन चीजों का भी खयाल रखना है कि जो बच्चे जब पैदा होते हैं तो वो दिमाग जैसे एक बहुत ही शानदार अंग के साथ पैदा होते हैं जो लगातार बदलते रहता है उनके यूवा अवस्था के दौरान उनके एडल्ट हुट के दौरान लेकिन मूल रूप से हम अपने अंदर आल्टरिस्टिक हैं हम स्वार्थी तब होते हैं जब हमारे पास समय होता है के लिए आपने हमें एक होप दी है हमें पास समय होते हैं लाल भभल, हिर रितर रहां राल, करो सकती लाल, कि जिस大 आना रहां बना थारो, किसस्ते लाल, राल, कि प्रॉंग कें बनकुटये ठरता हुड्गा। दिमाग के अंदर 86 billion neurons होते हैं तो एक neuron और दूसरे neuron के बीच का जो connection होता है वो हमारे पूरे internet से कहीं ज्यादा जटल है तो दिमाग में ऐसे neuron नहीं होते हैं जिनकी हिंसक प्रवृत्ती होती है ऐसा कुछ नहीं है लेकिन एक ही दिमाग के अंदर तो हम चाहिए अच्छा व्यभार करते हैं या बुरा व्यभार करते हैं यह सब उसी दिमाग के अंदर होता है क्योंकि जब हम आफ़ बसां पतरम बसां में प्रवच बसाफस्चान के लिएस्टार्न के पत्रौ बसाफस्चान के लिए कि अच्रावचान प्रौन देखिए जब हम दिमाग के संकेतों के बारे में बात करते हैं नियूरॉलल एक्टिविटी के बारे में बात करते हैं तो हम नतीजे की बात कर रहे हैं नतीजा किसी चीज ने पैदा किया है उसकी नहीं जब हम बात करते हैं कारण की हम इंसानी बुद्धी को 16 हिस्सों में बाटते हैं जिसका सबसे सामने का हैस्सा है बुद्धी अभी दुर्भाग्य से दिमाग के बारे में हमारी पूरी धारना केवल बुद्धी बन गई है बुद्धी का आर्थ है देखे अगर मैं आपसे पूछूंगा पूछूं कि आपके बुद्धी तेज होनी चाहिए या धीमी होनी चाहिए हर कोई एक तेज बुद्धी चाहेगा इसका मतलब है कि ये बुद्धी एक चाकू की तरह है जो हर चीज को काटती है जितनी तेज हो उतन अच्छा है देखिए चीजें चाकू चीजों को काटने के लिए अच्छी है लेकिन कई दूसरे कामों के लिए नहीं मान लीजिए अगर आप एक चाकू परयोग करते हैं चीजों को सीलने के लिए तो निशित रूप से हर चीज तुकड़ों में तूट जाएगी लेकिन दुर्भाग्य से अभी इनसान शांती की स्थापना करने के लिए इसी तरह का प्रयास कर रहा है हम अपनी बुद्धी के इस्तिमाल कर रहे हैं चीजों को एक साथ जुड़ने के लिए और किस व्यक्ति के हाथ में वो चाकू है इस पे ये तै करेगा कि लेकिन महत्वपूर्ण ये है कि किस तरह के हाथ में है वो तो बुद्धी के या समझ के इस आयाम को हम कहते हैं अहंकार याने की पहचान तो चीजों को करने के भारती तरीके में एक बहुत ही मूलभूत प्रयास होता है एक व्यापक, एक सर्वभौमिक पहचान स्थापित करने का इससे पहले कि कोई बच्चा शिक्षा प्राप्त करना शुरू करे क्योंकि शिक्षा का अर्थ होता है किसी व्यक्ती को शक्तिशाली बनाना, उसे शशक्त करना तो इससे पहले कि आप किसी व्यक्ति को अश्रशक्त बनाएं, उनकी एक व्यापक, विश्ट सर्व भौमिक पहचान होनी चाहिए, इसे लिए इसे ही आहम ब्रह्मास में कहा जाता है, इसका मतलब है कि मेरी पहचान, मैं पूरी अश्रिष्टी हूँ, मैं पूरी दुनिया अभी छोटी-छोटी पहचाने बन गई हैं, जाती से, परिवार से, देश से, खुच से, अपने शरीर से, दुनिया में जितनी भी बूरी चीज़ें हो रही हैं, जितनी भी हिंसा हो रही हैं, जितने भी अपुराद हो रहे हैं, वो सब नतीज़ा हैं, एक सीमित पहचान का मुझे केवल अपनी चिंता है आपकी नहीं है क्योंकि मेरी पहचान केवल इससे जुड़ी हुई है या फिर हो सकता है मेरी पहचान दो लोगों से और हो लेकिन तीसरे से नहीं है क्योंकि मेरी पहचान केवल मुझे केवल इनकी चिंता है तो समाज, देश, जात, धर्म हमारी पहचान जुड़ी हुई है लेकिन शिक्षा शुरू करने से पहले पूर्व में हमने हमेशा एक व्यापक सर्वो भौमिक पहचान बनाई केवल तभी आपकी बुद्धी सभी चीजों को एक साथ लाने के लिए काम करेगी एक्षीर व्यापक चेतना के दिशा में काम करेंगी लेकिन अभी हम सीमित पहचानوں को बहुत ही ताकत के साथ साथ थापित करने की कोशिश कर रहे हैं और उमीद कर रहे हैं कि शान्ती स्थापित होगी ऐसा नहीं होगा क्योंकि हमारी बुद्धी उसी दिशा में काम करने लगेगी क्योंकि मूल रूप से हमारी बुद्धी उस पहचान को बचाने की कोशिश करेगी जो हमने बनाई है चाहे वो लिंग हो, धर्म हो, जाती हो, संप्रदाय हो मूल रूप से हमारी पहचान को ही बचाने की कोशिश करेगी हमारी बुद्धी बुद्धी का एक और आयाम होता है जिसे चित कहते हैं दूसरा आयाम जो होता है उसे मनस कहते हैं यानि कि यादों का बहुत बड़ा भंडार है इसमें evolutionary memory है, genetic memory है इसमें कार्मिक यादे हैं, इसमें व्यक्त और अव्यक्त तरकी अलग-अलग इस तरह की आठ तरह की यादे हैं अभी आप जो हैं, वो वास्तों में उन यादों का ही एक नतीजा है आप जिस तरह से सोचते हैं, महसूस करते हैं, चीजों को पहचानते हैं वो सारी चीजें यादों के इस भंडार का ही नतीजा है तो ये इन यादों से आजाद नहीं है जिस तरीके से आपने यादें इखटा की है उसी के अधार पर आप जानते हैं कि दोस्त कौन है, दुश्मन कौन है, आपके पिता कौन है, आपका खांदान क्या है, आपका देश क्या है, ये सारी चीज़ें आपकी यादों में हैं और इसके परे एक ऐसी समझ होती है, जिसे चित्त कहते हैं जो एक ऐसी समझ है, जिसमें जरा भी यादें नहीं होती ये महतल पूरनिस लिये है तो आप जिसे यादें कहते हैं वो एक तरह की सीमा है हाला कि यह में कई तरीके से जक्षम बनाती है ये हमारे लिए सीमाएं भी बनाती है इसलिए बुद्धी का एक ऐसा आयाम है जहां कोई यादें नहीं होती एक बार जब आप बुद्धी के इस आयाम में पहुंच जाते हैं उसमें डुपकी लगाते हैं तो चुकी उस उन यादों में उस आयाम में कोई यादे नहीं हैं आपके अंदर एक विश्व व्यापता का एक अनुभाव आता है अपने अंदर आप समुरुपता का आने पे लोगों के साथ ऐसा होगा या कम से कम उन लोगों के साथ जो इस दुनिया में शक्ती और जिम्मेदारी की ओहदों पे बैठे हैं तो हम निश्वित रूप से हम एक शांती की संस्कृति का निर्मान कर पाएंगे लेकिन जब तक मैं अपनी पहचानों से जुड़ा हूँ आप अपनी पहचानों से जुड़े हो कोई न कोई समय आएगा जब हम एक दूसरे से लड़ना शुरू कर देंगे धन्यवाद सद्गुरू मैं उम्मीद कर ही रहा था कि आप चित्त के बारे में कुछ बात करें क्योंकि मैंने आपके यूट्यूब के कुछ वीडियोस देखें हैं प्रोफेसर सर आपने कुछ दिन पहले एक पेपर रिलीज किया था सद्गुरू आपने चित्त के बारे में बात की चेतना के रूप में आपने कहा कि जो बुद्धी है उसमें किसी तरह की यादें ना हो तो इस बारे में एक बहुत ही रोचक चीज है यादें एक तरह के आटोमेटिजम के साथ रिलेटेड हो सकती है आप बात कर रहे थे कि हमाई पास अलग अलग तरह की मेमोरीज हैं पुरानी यादों के बारे में जिस तरह से हम अगली परिस्थिती के सामने पेश आते हैं या किसी व्यक्ति को पहचानते हैं ये सारे पुरानी यादों के आधार पे है और मुझे लगता है कि यह बहुत महतोपूर्ण है अगर आप दूसरे लोगों के साथ खोले होना चाहते हैं अगर आप अलग-अलग विश्यों पे अलग-अलग मत जाहिर करना चाहते हैं हम इसे psychology of mind कहते हैं कि मेरे पास एक श्रमता है अलग-अलग मैं समझ सकता हूँ कि इस particular इस खास विश्यों के बारे में मेरी एक तरह के विचार हैं आपके दूसरे तरह के विचार हैं और मैं समझ सकता हूँ कि ऐसा क्यों है Automatism में एक बहुत अच्छी चीज़ है और यह हमें एक श्रमता देता है कि हम आलग-अलग तरह के परियावरण में खुद को उस दिशा से मोड़ सकें उधारण के लिए अगर दूसरे लोगों की बातों को दूसरे लोगों के मतों को आप सुनना चाहते हैं उनको समझना चाहते हैं और हमने अपनी स्टडीज में भी देखा है कि अगर आप बहुत ही अगर आपका एहंकार बहुत ही आप उसके साथ बहुत गहराई से जुड़े हैं तो आप हर चीज़ को केवल अपने ही नजरिये से देखते हैं और दूसरे के नजरियों को नहीं समझ पाते हैं तो हम कुछ स्टडीज करते रहें, कुछ रिसर्च करते रहें हैं और हमने पाया है कि दूसरे के नजरियों को समझना बहुत मुश्किल होता है उन लोगों के लिए लोग अपनी पहचानों के साथ जुड़ जाते हैं लोगों का सोचने का नजरिया, लोगों का चीजों को देखने का नजरिया एक खास दायरे में सीमित हो जाता है ये दायरा पुरुशों में अलग तरीके होता है ये नजरिया महिलाओं में अलग अलग तरक होता है अलग अलग समाजों में अलग अलग तरीके होता है तो जब लोग इन चीजों के साथ गहराई से जुड़ जाते हैं तो दूसरों के नजरीयों को समझना उने स्विकार करना बहुत मुश्किल हो जाता है मैं यादों के बारे में और भी ज़्यादा गहराई से बात कर रहा हूँ बहुती मूल रूप से इस बारे में बात कर रहा हूँ मान लिजे कि हम ग्रेगोर को तीन महीने तक भारती एक खाना खेलाते हैं तो उनकी तवचा का रंग बदलेगा नहीं क्योंकि शरीर को याद है कि यह ऐसा ही होना चाहिए या मैं तीन महीने तक अगर एक कुत्ते का खाना खाता हूं तो मैं कुत्ता नहीं बन जाओंगा क्योंकि मेरी evolutionary memory 100% दयाद रखती है कि आप चाहिए इसमें कुछ भी बनाएं इसे केवल यही बनना होगा यही रूप लेना होगा तो यादें जो चीजें आपके दिमाग में आपको यादें वो बहुत छोटी हैं लेकिन जो मूलभूत यादें हैं वो आपके शरीर में हैं आपके दिमाग में नहीं आपका शरीर आपके दिमाग से कहीं ज्यादा यादे रखता है आपके शरीर की हर कोशिका को पता है कि दस पीड़ियों पहले आपके परपरदाता कैसे लिखते थे आपको अपने दिमाग में याद नहीं लेकिन उनकी नाक आपके शरीर में बैठी है क्योंकि शरीर को ये याद रहता है तो मैं यादों की बारे में بात कर रहा हूँ खेयर उधारण Matthew के लिए अगर आप देखें तो हमें अपने मातापिता से केवल एक-एक कोशिका ही मिली उसा एक कोशिका में सारी यादें मुजूद थी और आज हम यहां हैं तो जब मैं यादों के बारे में बात कर रहा हूँ वो दिमाग के बारे में नहीं है शरीर में जो यादे हैं वो कहीं ज्यादा बड़ी है और शरीर में स्थिर्टा लाकर योग सिस्टम पूरा इसी बारे में है शरीर में स्थिर्टा लाने के बारे में अगर आप शरीर में स् स्कूल हमने शुरू की, सुबह सुबह मैं गया, वहाँ 6-7 के छोटे-छोटे बच्चे थे असेमली में, वो इस तरह से हिले हुए थे, मैंने का ये क्या हो रहा है इन बच्चों के साथ, इतने हिले हुए क्यों हैं, फिर मैंने कहा कि आप बस जो संगीत के जो साथ स्वर होते रोज सुबह 12 मिनट तक आप ये कीजिए, तीर महिने बाद में गया, आपको विश्वास नहीं होगा, सारे बच्चे यूँ स्थिर बैठे थे, आज मैं आपको ऐसे बच्चे दिखा सकता हूँ, जो इस तरह से बिलकुल स्थिर होकर बैठेंगे, 5-6 घंटे तक वो बस और इसके कारण दिमाग में जो नियूरॉनल एक्टिविटी है, उसमें जबरदस थर्ता आ सकती है, हमारा पूरा प्रयास है एक ऐसी तीवरता बनाना, जिसमें कोई उदेश ये ना हो, लोग हमेशा, लोग हमेशा, देखे, किसी उदेश के साथ आप दिमाग का आकार बद जहां आप तीवरता बनाते हैं, लेकिन कोई उदेश नहीं होता, जीवन जबरदस तरीके से घटित होता है, लेकिन कोई उदेश नहीं, ये एक बिल्कुल ही अलग आयाम पैदा करता है, ये एक ऐसा महौल तयार करता है, जहां व्यक्ति का जीनियस पुरी तरह से खिल के ब कर्योंना, ये खिल के तका टाहं थारी कि उन्यार के ठारे से, इंदे लिए ले बवलुवतन तरह से विए तक दक्री नहीं होता है, ये बभूनाने लिवलुखनी इने उने बेघस, और भी थे खिल व्यक्तित खिरे लिए गवब खिल का चुब व्यक्तिन मैं जहीं आए ब जो प्रफ़ाइब देखिए इस एडिकेशन के लिए अगए अगए लोगों के लिए अलग अगए उड़ेशों में होता है, जैसे उधारण के लिए, जब मैं कहता हूँ भारत, तो भारत को यह एक देशन नहीं है भारत में कई अलग-अलग स्तर हैं, तो हर किसी को आप एक ही तरकी सिक्षा नहीं दे सकते हैं, अभी हमारे इशा एडिकेशनल प्रोग्राम में तीन अलग-अलग शिक्षा प्रनालिया हैं, इशा विद्या गाओं में ग्रामीड अलाकों के लिए शिक्षा पदती है, जैसे साल की उम्रत से ही उनको computer की और English भाषा की शिक्षा दी जाती है। इसका उद्देश है उन्हें उस गड़े से निकालना गरीबी के उस गड़े से निकालना जिसमें भी वो फसे हुए हैं। जब तक वो computer और English language नहीं जानते वो उस गरीबी से बाहर नहीं निकल पाएंगे। एक और स्कूल है हमारी जो है इशा होम स्कूल जिसे बिलकुल ही अलग तरह के वातावरंड में चलाया जाता है यह ज्यादा सम्रिद्ध लोगों के लिए है इसे ज्यादातर लोगों तक पहुंचाना मुश्किल होगा यहाँ पे हर औसतन हर साड़े चार बच्चों के लिए एक वयस्क है वो हर एक हाउस ग्रूप में रहते हैं जिसमें केवल 20 बच्चे होते हैं और एक बहुत ही समर्पित कपल वहाँ पे होते हैं जो उनके हाउस पैरेंट की तरह है सारी चीजें उस घर के अंदर ही होती हैं केवल स्पोर्ट्स और लाइब्रेरी वगरे के लिए वो बाहर जाते हैं बाकी सारी चीजें वहाँ उस घर के अंदर ही होती हैं वो बहुत ही अलग तरीके से, बहुत ही intense education mode में वो आगे बढ़ते हैं, वो Cambridge Board या ICSE Board फॉलो करते हैं, वो बात अलग है, हमारा एक और स्कूल है जो है इशा समस्कृती, जहां अगर बच्चा आता है तो उन्हें 12 साल के commitment के साथ आना होगा वरना हम उने नहीं लेते, क्योंकि यहां कोई academics नहीं है, वो सिर्फ शास्त्री संगीत, शास्त्री इंरित, योग, कलरेई पायर्टू, जो कि हमारी एक, जो सभी martial arts की मदर है, और संस्कृत भाषा और अंग्रेजी भाषा ही सीखते हैं, आपको इन बच्चों को देखना चाहिए, वो इतने तीव रहें की मैं जो स्तर है और जिस तरीके से इन बच्चों का विकास हुआ है, वो देखने लाएक अद्भूत घटना है. अफरूड़ा है, यह हैं एकतक कह्सा करता है, और स्थाद को इन बच्चान को फच्राइश बच्चों कमाने मला देखने बच्चों का लित्स घबके संपने का लिए स्थाद भीड़ाफ ल tę आट की।स्ट편 भीकी मैंने का instrument उनी समानील innovation occurs when we have to do a fundamental change in the objective of education, rather than the traditional economic model that now in our discussion, is a भ्यव्लि हूम हाप자下 lot, is it about building human capital, or is it about human flourishing for the individual, which I think just the third stream, or school you have talked about, has allude. देखे, जिस तरह से हमारे जन संख्या का दबाव हमारे उपर है, एक आइडियल तरह का एजूकेशन सिस्टम पैदा करना मुश्किल है, हमारे पास लाखो करूणो बच्चें हैं, उनको शिक्षा देना है, भारत जैसे देश में उनने आदर शिक्षा प्रदान करना इसका चोटी संख्या में बच्चों के साथ ऐसा कर सकते हैं, बड़ी संख्या में ऐसा करना असंभाव है, अगर सबसे पहली बात तो यह है कि अगर हमें ऐसा करना है, तो हमारे आर्थिक मॉडियूल को ही बदलना होगा, देखिए जब अर्थर शस्त्रा ही, जब पैसा ही सबसे बड़ा मूल्य है, यह हमारे जीवन में केवल पैसा ही मूल्यवान है, देखिए अगर हम कहते हैं कि हमारे शहर में कोई बड़ा आदमी है, तो इसका यह मतलब नहीं कि उसका दिमाग बहुत बड़ा है, इसका बस यह मतलब है कि उसकी जेब बहुत बड़ी है, तो जब हमा रूप से काफी सारे लोग तूट जाएंगे, डिप्रेशन में चले जाएंगे, और दुर्भागे से जैसा आपने कहा, ये नंबर बहुत ही तेजी के साथ बढ़ रहा है, ये संख्या बहुत तेजी से बढ़ रही है, 2016 में भारत में हजारों बच्चों ने आत्महत्या की, इन में से साथ हजार बच्चे 15 साल से कम उम्रके थे, 12, 13, 14 साल के बच्चे अगर अपना खुद का जीवन ले रहे हैं, तो मुझे लगता है कि हम मूल भूत रूप से अपने समाज में कुछ गल्ती कर रहे हैं, है कि नहीं, इस बारे में कोई सवाल ही नहीं है. कि अउम में अव्ला की एचर यहार नहां क्या है कि अवन्स वरते शीर नहीं,codर के से बचस्तों, महीं अपना धर शीर्थ चत्ताव, यहा llama के रहे हैं, औान्हा स सब्सकतर हैं, झांतम एक पोड़ान जड़ान सोइस्ट पा preciso। चैयरे के चैरे तेछानों, एक चांब में भीज़ बढğCauseज ड्यांतोरा जाना जान सोब Beim इनोतों केormूआ साह बटक्राज मैंगा, बlexान्हान दिखिछ निसेवा Гर्नियां on your body and I agree with you it's of course problematic from a neuroscientific point of view because I talk about the brain but the brain is within a body we know that we have neurons within the gut that the neurons within the gut if you change for instance there's like data showing that if you change the neurons within the gut from someone who has a psychopathology from you take the gut of the neurons the microbiote of the neurons from one people that has no psychopathology you put it in the people who has psychopathology the people who got the psychopathology goes better so of course there is this direct relationship between the body and the brain so I think this is what we need to foster within the educational system like it should be fun it should be like you need like basically the babies they love to learn and at some point they go in school and they don't like to learn so we do the thing wrong so we need to change basically the educational system it should be fun for the children because if you know that if it's fun you learn more basically so I think like what we teach is not the thing we should be teaching well let's put it bluntly too I mean knowledge it's accessible everywhere get this like laptop or whatever connected on the internet the internet will always have more knowledge than you have at every given time so I'm not saying that you shouldn't have knowledge but that might not be the critical skills for the children 30 years from now and we're always talking about what will be the word of our children what will be the word we leave to our children I think a good question will be also what will be the children will leave for the world 30 years from now and I think that changed the perspective and what we want to do in the schools so I think that's the critical point that if you want to change the things for the children say as Gregor as he said this whole exercise of keeping yourself up with information this whole thing that you couldn't do this whole thing you can't do as I have been here that you can look at it where to choose नेशनल पेनसोनिक का वो कैलकुलेटर था सौ रुपए का उस समय वो बहुत कीमती हुआ करता था टुक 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 मैंने किया और आपको जो चाहिए जितना भी गुणा भागा आप करना चाहें वो फट से बता रहा है फिर मैं सोचने रगा कि मैं क्यों गड़ित की कक्षा में जाता हूँ ये कैलकुलेटर सब कुछ कर सकता है साइन तीटा, कौस तीटा ये सब चीज़ें कर सकता है तो मैथमेटिक्स की क्लास में बैठके अपना जीवन क्यों बरबात कर रहा हूँ सारी चीज़ें यहां पर मौजूद है आखिरकार अब वो दिन आ रहा है जब बच्चों को स्कूल में जाने की ज़रुवत ही नहीं है हम अभी जिस तरह से स्कूलिंग को जानते हैं वो अगले 10-15 सालों में पूरी तरह से निरथक हो जाएगी क्योंकि हर चीज जहां तक जानकारी की बात है सारी चीज़ें उपल अभद रहेंगी भारत में जो योगिक पधतियां रही हैं वो हमेशा जानने की क्षमता बढ़ाने पे काम करती रही है ना कि जानकारी पर याने की चीज़ों को आपके बोट करने की ख्षमता को बढ़ाने की आवशकता है अभी अभी चुकि मैं ये Youth and Truth campaign पिछले एक महिने में चल रहा था लोग मुझसे पूछते हैं सद्गुरु आप हर सवाल का जवाब दे रहते हैं क्या आपके पास सारे सवालों के जवाब हैं मैंने का नहीं मेरे दिमाग में मेरे सिर में किसी चीज़ के लिए जवाब नहीं है लेकिन मेरे पास पश्टता है मैंने अपना पूरा जीवन बस अपनी पश्टता को बढ़ाने के लिए काम किया है कि मैं अपने जी जानने की शमता को अपने बौत को उस तर तक ले जा सकूं कि मैं हर चीज को वैसे देख सकता हूं जैसी वो है बिना किसी गड़ बड़ी के मुझे लगता है कि भविश्य में इस चीज का बहुत मूल्य होगा क्योंकि जानकारी या जानकारी इखटा करना अब बेतुका हो गया है एक समय था जब बहुत सारे लोग मैंने देखा है भारत के गाओं में जब ज़्यादातर लोगों को जहां पढ़ना नहीं आता एक चिठी आती है और एक व्यक्ति उसको पढ़ता है आपको देखना चाहिए लोगों के चहरे पे फुकागस को देखके ये सारी चीजने पढ़ रहा है लोग देखके मूँ खोल के उसको देखते रहते थे कि ये कैसे पढ़ पा रहा है एक पेपर को देखके ये तनी सारी चीजने कैसे कह सकता है तो वो समय अब खत्म हो चुका है अब एक साधारन सा गैजट पूरी युनिवर्सिटी को जित्ता नहीं पता होगा उत्ता उस गैजट को पता होगा तो अब वो समय आ चुका है अब ये बहुत अच्छा समय है ये समय है जब इनसान वास्तों में अपनी चेतना की खोच कर सकते हैं क्योंकि ढेर सारी जानकारी को इक हटा करके रखने का बोज़ अब खतम हो चुका है उसकी जरूरत खतम हो चुकी है मुझे लोग Artificial Intelligence की Conference में बुला रहे हैं मुझे समझ नहीं आया कि Artificial Intelligence की Conference में मुझे क्यों बुलाया जा रहा है मैं कोई technology projected नहीं हूँ लोगों ने कहा सद्गुरू हमें नहीं पता कि हम क्या खरेंगे हमारी नौकरी चली जाएगी मैंने का बहुत अच्छी बात है आपको हॉलिडे मिल गया अगर आपको ये नहीं पता कि छुट्टी का अनन कैसे लिया जाए आप मुश्किल में रहेंगे अगर आपको ये नहीं पता कि रिलाक्स होते हुए भी कोई सार्थक काम कैसे किया जाए छुट्टी में रहते हुए कोई सार्थक काम कैसे किया जाए क्योंकि आपका पूरा जीवन ही छुट्टी बन जाएगा बीसवी सताब्दे की शुरुवात में और उसके बीच में सारी वर्किंग यूनिट्स को जब मेकेनेजाइसम शुरुआ जब मशीने आने लगी तो सारी वर्कर्स यूनियन परिशान हो गी थी उनको लगा कि हमारी नौकरी चली जाएगी और अभी लोगों को यही दिक्कत है कि Artificial Intelligence जा रहा है हमारी नौकरी चली जाएगी आपकी नौकरी जाने वाली है तो पैसा कमाने और गुजारा चलाने के बजाए आप समय है जीने का यह बहुत अच्छा समय है और प्रैक्टिकल और प्रैक्टिकल एक इंसानी बच्चा दूसरे प्राणियों की तरह नही होता दूसरे पाड़ियों के बच्चे पैदा होते ही उनको पता होता है कि क्या करना है कैसे जिन्दा रहना है क्योंकि उनको अपने जीवन में केवल इतना ही सीखना होता है कि खाने की विवस्ता कैसे की जाए कैसे अगले पिढ़ी को पैदा किया जाए और कैसे शांति के साथ मरा जाए और ये सारी चीजें उनके अंदर पहले से ही तयार रहती है उन्हें जो चीज़ें सीखनी होती है वो बहुत कम होती है ऐसा नहीं कि वो कुछ नहीं सीखते वो इतना बड़े पेमाने पे होता है और अभी वो जैसा है उससे वो कहीं ज़्यादा हो सकता है ऐसा केवल तभी होगा जब अपना गुजारा चलाने की जो चिंता है वो इंसानों से ले ली जाए मैं जिन्दा कैसे रहूँगा, मैं रोजी रोटी कैसे कमाऊँगा, अगर ये चिंता अगर हटाई जा सके, तो मेरा विश्वास कीजिए इंसानों का जीनियस इस तरह से खेलेगा, जिसकी हमने कलपना भी नहीं की है, तो जैसा कि आपने कहा कि ये सभी लोग जो अपनी नौकरी खोने वाले हैं, आर्टिफिशल इंटेलिजन्स की कारण, वो अपने बच्चों पर ध्यान दे सकते हैं और तेखिए, आपको फिजिक्स सिखाने के लिए आपको फिजिक्स जानने की ज़रूत नहीं हैं, सारी चीज़ें विशय क्यों पसंद है तो वो कहेगा, मुझे अपना ये टीचर बहुत अच्छा लगता था जिसने मुझे तीसरी कक्षा में गडित पढ़ाए थी या मुझे पांचवी की कक्षा में जिसने मुझे अंग्रेजी पढ़ाए थी वो मुझे बहुत पसंद था तो एक टीचर जो बच्छों को पसंद आता है वो हमेशा बच्छों के अंदर वो रुची पैदा करता है देखिए, ज्यादा तर इंसान भावनाओं के स्तर पे ज्यादा होते हैं, बुद्धी के स्तर पे हमें हमेशा लगा कि बुद्धी में ही समझ है भावनाओं में समझ नहीं है और हम खो गए लेकिन मैं आपसे पूछ रहा हूँ जो सबसे गहरी भावना एक इंसान के अंदर हो सकती है वो है भक्ती लोगों को लगता है भक्ती भगवान के बारे में भगवान के बारे में है नहीं मुझे बताईए क्या कोई भी इंसान अपने जीवन के किसी भी क्षेत्र में क्या कोई भी कमाल की चीज़ कर पाया है चाहे वो संगीत हो या politics हो या आध्यात्म हो उस काम के पुरी तरह समर्पण के बेना आप जो भी काम भी कर रहे हैं उसके पास उसके प्रती पूरी तरह से समर्पित हुए बिना आप कोई भी बड़ा काम नहीं कर पाएंगे आप केवल तुच्चे काम ही कर पाएंगे तो समर्पण या भक्ती हमेशा इंसानी जीवन का सबसे प्रमुक हिस्सा रही है लेकिन हमने इस चीजों को अपकम बता दिया है और हमें लगता है कि अपने दिमाग में अलग अलगतर है कि जानकारी को के साथ गुड़ा भाग करना ही बड़ी चीज है और मैं बस उम्मीद कर रहा हूँ कि बहुत सारा समयना लग लगों को यह बात समझने में जब मैं जिन्दा हूँ तभी ऐसा हो जाए और लाग बस अरोगता है कि अपना है the classroom in the 21st century will not be about providing the knowledge but will be probably to tailor the knowledge or tailor the abilities of each child depending on his learning curve. That's what we need to achieve. We won't be able to achieve it with classes with 35 children. So maybe technology is a good way to help us on this path to make the education a little more tailored to each and every individual because we know that the more closely you're following the learning curve of the children the better they develop. That's what works best basically. And it works based if you have a social environment as you say it. Like fostering a very strong socio-emotional environment around the children not only at school but also in the society is a very, very strong leverage for their learning. Whatever the learning. Even like the knowledge learning is improved by the socio-emotional environment in which the children will develop. So I think that's critical. We know it has an effect on the neuroplastic processes. So the more, the higher the socio-emotional environment the better it is the higher the neuroplasticity so the higher the possibility of learning. So I think let's not think necessarily that it's disjated. One will help the other. So if we like put the emotion at the center we will help everything basically. Today is sharaf pika or goliyaan khaa kye kakye kakafi sara loog anandit or shanty ho jate kya we will help the other. एक बार ऐसा हुआ, एक युवा महिला थी, जिसकी शादी हुई, लेकिन जो पती था, वो बहुत ज्यादा परिशान करता था, तंग करता था, कभी शादी रूप से उसे, कभी उसकी पिटाई करता था, कभी उसे गालियां देता था, लेकिन ये महिला हमेशा शान्त रहती थ टो एक दिन अपनी पतनी के ओपर चलाते चलाते वो अचनक चुप हो गया और उसने पूछा कि तुम इतनी शान्त कैसे रहती हो। उसने कहा मैं टूइलेट साफ करती हूँ। उसने कहा क्या जब मैं तूमें पीटता हूँ तब भी तुम शान्त रहती है। कैसे उसने का क्योंकि मैं टॉइलेट शाफ करती हूँ अरे टॉइलेट साफ करने से तुम शान्त कैसे रहती हूँ तो उसने का मैं तुम्हारे टूथब्रश का इस्तेमाल करती हूँ तो शान्त होने के अलग अलग तरीके हो सकते हैं लेकिन इसे सही तरीके से करना बहुत महदब पूर्ण है I'm going to open up the Q&A There are two mics on either side We are running in time So please, if you can come to the mic I'm sure there must be questions You must come to the microphone To the mic… there are two on the… on… in the… No, microphones will not come to you You must come to the mic All right Please go ahead No, normally they're useful So I'm going to be biased and the young man with the beard because we have this identity together So I'll allow you to go ahead You're trying to… Yeah, I'm fine I'm not there yet Namaste So we know that everything that occurs in this world is perfectly balanced and there's this notion of yin and yang and… If you can come a little closer Closer, yeah, of course So yeah, there's a perfect balance in this world So we know there's like perfection and there's not really something that we… we have to do But when I look at the people around me or some members of the family I can see a lot of suffering sometimes And that brings me in a place of discomfort So like I'm a little bit confused about knowing that everything is perfect But at the same time, when I see the world outside of me I feel that it's not as perfect as I want it to be So how do I understand and deal better with this confusion? I thought you wanted some brain reshaping Let me give you the floor He's finished So All human experience Dekhye, saree innsani anubhav Isse alag-alag tarah ke naam na daein Har tarah ke innsani anubhav Chahe woh sukh ho, ya dukh ho Shanti ho, ya tanaav ho Yeh sab kuch aapke anadar ho taein Kya aisa hai? Hmm? You may think it's stimulated You may think it's stimulated Aap soth saktayin ki Bahari prabhav ke karanayasa hua hai Nain Lohg wo kar raha hai Jho unko karna atasai Lekin aap in In bhavnav mein jay raha hai To moulroop se Jho chiz Aapke bheater se ho raha hai Kam se kam Voh toh o oi si honi chahiye Jaysaysa aap chahatayin Hay ke nain? Duniya Kabhih bhi 100% Voisi nai hoagi Jaysaysa aap chahatayin Kabhhi bhi nai Mera vishwaas keeji Jaysaysa aap chahatayin Mena kafi semayasa raha hai Is duniya me Aagar aap paribar me Sif dho loog hai Phir bhi 100% Yaya waisa nai ho ga Jaysaysa aap chahatayin In kya 50% Aagar aapke Aapke manmarzik Anusar ho gaya Toh matlab hai Aap aagay hai 100% Aagar aapke tira honne Rahi Toh koji Aapke sath Nih rahane wala Lekin Jho chiz Mera anadar ho raha hai Voh to Mera anusar Honni chahayin Jho chiz Dukkhi hoon Mena shant hoon Yaya na hoon Toh ye toh Sabse bada gulamhi hoi Hame isa Kahi tarah ke naam Dukk Kisi bhi tarah ka Dukk Iska art hai Ki Aapke samaj Aapke khilaaf Kama kar raha hai Bada basit nai si hai Aapke khud ka Vichar Aapke bhaavna Aapke samaj Aapke khilaaf Ho gai hai Aagar aapke buddhi Aapke liye Kama kar tii Toh aap Kud ko Shanty Kud ko Sukh Khush rakhenge Ya duchhi rakhenge Bataayiye Aagar aap Taik kar saktay Thay Khi aapke man Or bhaavna Me kya ho Toh aap Kud ko Anandit rakhenge Ya duchhi rakhenge Nishit rup Se anandit rakhenge Aap ho saktay Aapne padosi Kek liye Kuchh or Chahe Lekin Aapko Aapne liye Kya chahe Ye Voh Bilkul Saaf Hai Toh Bata ke Wale Etnini Hi Hai Iska Khooi Jettles Karaan Nahin Mool Karaan Yuh Kya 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 Aapne Indriy Yoh Pekabu Nahin Paaya Hai Aapne Dekhye Lohgoh Nne Aapko Eek Sabse Zyadha Complex Computer Diyah Lekin Aapne Usual Manual Nahin Pada Yehi Aapki Samaxya Aapko Mere Baat Bohut Siddhi Laghe Aaman Viyah Laghe Lekin Yeh Aapka Anand Me Rehna Eek Swabhavik Natizah Hoagah Hai Kya Nahin Namaskar Sadguru Boswa Gregor My Question Is On The Third Aspect Of Today's Discussion Education History Is Full Of Examples Of Indri Who Have Achieved Success In Their Respect Of Fields And These Individuals Have Really Not Had Too Much Of Formal Education Or If They Had Some Formal Education They Have Dropped Out Of College Early On And Pursued Their Ambitions So To This Background Could You Elaborate As To What Should One Pursue A Formal Education Should One Strive For Assimilation Of Knowledge Or You Know A Pursuit For Wisdom Considering That The Jobs Of Today Are Not Going To Be There Tomorrow And The Knowledge Economy That We Are Talking About Doesn't Seem To Exist In The Future So Yeah I Hear This Things In Conferences Always I Conferences May This This Thing In Conferences उसी आधार पर ये तय होता है कि उस व्यक्ति को उस तरह के मौके मिलेंगे या नहीं, या बस वो सड़क पर पड़ा मर जाएगा, तो formal education एक तरह का passport है, ये वास्तों में आपको सक्षम नहीं बनाता, सश्रक्त नहीं बनाता, लेकिन ये एक passport है जो आपको सही जगह तक पहु नहीं होगा, कि आप दर्वाजा खट-खट आते हैं, अगर दर्वाजा जारा नहीं खुलता, तो आप उसे तोड़ के अंदर चले जाएंगे, आपके पास इतनी इक शमता है, लेकिन फिलहाल अभी हर बच्चे के लिए अच्छा है कि वो formal education से होके गुजरें, लेकिन formal education क् लेकिन अगर आप इसमें बहुत ज्यादा परिवर्तन करते हैं, तो काफी सारी चीज़ें बिखड़ जाएंगी, काफी सारे इंसान उस परिवर्तन में तूट जाएंगे, तो ये जरूरत है कि ये परिवर्तन धीरे धीरे और समवेदनशील तरीके से लाया जाए, और लग का कोई नजरिया ना अपनाएं कि हम इसके खिलाफ हैं या इसके पक्ष में हैं, मेरे पिता जी मुझ से पूछते हैं, तुम्हें स्कूल भेजना इतना मुश्किल था, अब तुम क्यों स्कूल शुरू कर रहे हो, तो कम से कम मैंने दो स्कूल तो ऐसे बनाएं, जहां बच् चुट्टिया जल्दी इंतजार करते हैं, कब चुट्टिया खतम होंगी, वो चुट्टिया खतम होने के 10-15 दिन पहले ही स्कूल आ जाते हैं, क्योंकि वो स्कूल में रहना चाहते हैं, तो बच्चों को स्कूल पसंद है, लेकिन आपने मुझे ऐसे स्कूल में नहीं भेज कि कई चीज़ों पे देखना मेरे लिए बहुत काम की चीज थी लेकिन अगर मेरी क्लास के सारे बच्चे अगर पेर पे चड़के बैठे होते तो ज्यादा तर लोग हो सकता है उनमें से काफी लोग बंदरों की तरह बन गए होते मैं कह रहाँ कि इस चीज ने उनके लिए काम नहीं किया होता तो formal education एक common prescription है जो कई बच्चों के लिए ज़रूरी है इसलिए हम भारती सरकार के साथ काम कर रहे हैं कि academic portion को कम किया जाए एक महीने पहले federal government ने announce किया कि school का केवल 50% हिस्सा ही अगर बच्चे 7 साल के लिए हैं तो केवल 3.5 घंटे ही academics के होंगे बाकी का समय है sports, arts और अलग-अलग चीजों में जाएगा जो की बहुत ही अच्छी चीज है सरकार ने अपनी intention जाहिर किया है लेकिन इसके लिए जरूरी training देना, teachers को जरूरी equipment प्रोवाइट करना यह असान नहीं होने वाला है काफी साल लग जाएंगे उस मुकाम तक पहुचने के लूची टेचान に हाने काफी से जौरिट में बीरा जी किσιuen है वाजने के अपनी जैना की ले में में तक्राव घूहाँ है अच्छी मेंsystem Sydney में वाजब हैंवे अर चीजी अच विए टिर बालग-टी धेवाज है क the brain will change due to learning it actually promotes implicit representation of intelligence that is actually malleable that you can change basically intelligent for whatever it is and it's actually a very strong leverage for learning we know that for a long long time and we don't put that in place in the educational system so i think it's just a matter of like fixing new basically objectives to the educational system and putting a stronger focus on domain general basically processes there are emotional in parts thank you hello my name is no i'm syrian i live in paris since many years so i have two questions related to the syrian crisis children of syrian crisis who lived like many years seven eight about six seven years in the direct violence come from war in my country 10 million people who were displaced inside outside the country so this many of children have not opportunity to go to school or to go to normal school as you were mentioned so my question is what do you think in your opinion the suitable case a suitable solution for their case and related to the their memory how could we affect the memory or their memory to be not carrying all that violence in their minded or their life thank you this question is for this question is addressed to whom anyone who would like to answer well so इस तरह की दुर्भाग्यपूर्ण घटनाएं या परिस्थितियां चाहे वो सीरिया हो या कोई दूसरे देश हो ये परिस्थितियां बार-बार हो रही हैं और इन परिस्थितियों में सबसे जादा वल्नरेबल बच्चे होते हैं हमेशा सबसे आदा जिने नुकसान होता है और जहां तक उनकी यादों को मिटाने की बात है उनकी यादों को मिटाने की कोई जरूरत नहीं है ये बहुत जरूरी है जब हमारे साथ बुरी चीजें होती तो हम उन चीजों को याद रखें लेकिन हम इन चीजों को लेके बुरी भावनाओं में न जाएं अगर हम इन चीजों को याद नहीं रखेंगे तो हम उन्हीं चीजों को बार-बार दोहराते रहेंगे उन्हीं गलतियों को बार-बार करेंगे जब दूसरा विश्वय उद्ध हुआ जब दूसरा विश्वय उद्ध हुआ तो खासतोर से दुनिया के इस हिस्से में हर किसी ने बहुत ही बहुत ही बुरे अनुभाव उनको हुए थे और हर किसी के मन में विचार था कि हम ये चीज़ें तुबारा कभी नहीं करेंगे लेकिन 1950 के बाद से दुनिया में एक भी दिन ऐसा नहीं रहा है जब दुनिया के किसी न किसी हिस्से में कोई न कोई युद्ध ना हुआ हो तो निश्यत रूप से ये चीज़ें होती रही हैं तो हर जगा बच्चों को इस तरह की दिक्कतें जेलने पड़ती हैं और अगर वो अपने अनुभाव को बदल सके हिंसा के घबराहाट के नफरत के जिन लोग उन ये बहुत महत्वपूर्ण है कि अब ऐसा लगता है कि सीरिया में कम से कम ऐसा लगता है कि ये मदभेद धीरे-धीरे खत्म होने वाला है तो मुझे लगता है कि तुरंथ ही एजुकेशनल इंस्टिउशन्स को नॉन गॉर्णमेंट और्गनाइजिशन्स को यूनेस्को को बड़े पैमाने पे बड़ी-बड़ी स्कूल्स बनानी चाहिए अगर आप उन्हें स्कूल कह सकें या कुछ न कोई ऐसी तरीका जहां बच्चों को एंगेज किया जा सके उनको जिस तरह के अनुभव हुए हैं उससे परे यह असान नहीं होने वाला है लेकिन अंतराश्टी समयदाय को इस दिशा में प्रयास करना होगा और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि हर इंसान को एक बहुत ही छोटी उम्र में ही यह समझना होगा यह एक चीज समझनी होगी कि मेरा शरीर और मेरा मन मुझसे निर्देश लें किसी और से नहीं सिर्फ मुझसे अगर यह एक शमता हम एक बच्चे के अंदर ले आए तो उस बच्चे के लिए शांतिपूर्ण प्रेम्मय और आनंद भरा बनना एक स्वभाविक नतीजा होगा अभी कोई और तय करता है कि मेरे अंदर किस तरह की भावनाएं हैं किस तरह के विचार हैं तो अगर कोई और यह तै करने वाला है तो निश्चित रूप से इस परिस्थिती पे कोई नियंतर नहीं है हमने इस आयाम पे जरा भी ध्यान नहीं दिया है कि एक इनसान के लिए सबसे पहली चीज हर सिक्षा पध्धती का मूल भूत आयाम यह होना चाहिए कि एक बच्चा यह सीखे कि मैं अपने शरीर, अपने मन और अपने भावनाओं का कैसे इस्तेमाल करूँ अभी हम मजबूरी भरे बरताव को बढ़ावा दे रहे हैं तो मूल रूप से यह पूरा का पूरा आंदोलन है मजबूरी भरे बरताव से जागरुकता भरे बरताव की ओर जाने का बीस्वी शताबदी में हमें लगा था कि युद्ध सारे खतम हो गए लेकिन इस 21 शताबदी में आप देखेंगे अभी भी युद्ध लगाता जारी है अगर हम इस तरह की लड़ाईयां नहीं देखना चाहते तो सबसे महत्वपूर्ण चीज यह है कि इनसानों की ख्षमताएं उनके अपने हाथों में होनी चाहिए लेकिन अभी उनका शरीर और मन उनकी भावनाओं में क्या हो रहा है यह उनके देश के नेताओं के हाथ में उनके धर्म के नेताओं के हाथ में वो जिस भी तरह की भावनाएं चाहें इनसानों के अंदर पैदा कर सकते हैं लेकिन ये बहुत महत्वपूर्ण है कि एक इंसान के अंदर क्या हो रहा है, ये उसके हाथों में होना चाहिए, किसी और के हाथों में नहीं. अन्य समया जै थे करो में आप histor औरॉघ्ट और शाम पस्या हा जोश्च को लती हा बदिए, इस भी से वहा है जा को det, औरे लुश there was this one day we were together in office and I was just like so what did you do yesterday so he said that he was at a funeral and I said okay and if I may ask you whose funeral you had been to so he said it was his mother's funeral and I was shocked to know the way he managed to deal with that situation and I think he has done some of your programs and he he really follows you a lot so he spoke to me about a few things that he learned from you he spoke to me about Runanu Banda and some I really did not understand much of the question yeah so the thing is that you you have been into the service of mankind so has Mahatma Gandhi and so is the friend I just spoke to you about so in a way you have been transforming lives and is it is it that one finds one's true self in the service of others in the service of others और हर इंसान को यही करना चाहिए कि आप अपनी स्वार्थ को लेके इतने कंजूस क्यों है आप ब्रह्मांडी रूप से स्वार्थी क्यों नहीं होते आपको जो चीज जीवन के लिए सबसे अच्छी लगती है आप क्यों यह नहीं सोचते कि यह हर किसी के साथ हो करीब 36 साल पहले की बात है मैं एक छोटे से पहाड पे एक चट्टान के उपर बैठा था मैं कुछ भी नहीं कर रहा था और अचानक मेरे शरीर की हर कोशी का एक आनंद पूर्ण अवस्था में चली गई मेरे काबू से बाहर था मुझे लगा 10-15 मिनिट हुए हैं लेकिन 4-4 घंटे बीच चुके थे मेरी आँखों से आनंद के आंसु बह रहे थे और फिर मुझे लगा कि कुछ भी करने की ज़रुत नहीं है अगर मैं खुद के साथ कुछ भी उड़ पटांग हरकत आनंगा ना करूँ बस यूँ ही बैठूँ तो मेरे अंदर सब कुछ आनंद से भर जाएगा मैंने कुछ लोगों के साथ एक दो लोगों के साथ कोशिश की मैंने उनको शांती से बिठाया और वो भी आनंद में चले गए फिर मैंने एक प्लान बनाया उस समय दुनिया की आबादी करीब सावा पांच अरब थी और मैंने प्लान बनाया कि अगले दो सालों मैं पूरे दुनिया को आनंदित बना दूँगा क्योंकि आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है अगर आप बस यूही बिना कुछ की ये बैठना सीख जाएं तो आप आनंद भरे हो जाएंगे लेकिन देखिए 36 साल हो गए मैं ऐसा हो गया हूँ हाँ हमने कुछ करोणों लोगों को छुआ है लेकिन मेरे हिसाब से वो पूरी दुनिया नहीं है तो मैं एक असफलता भरे जीवन जीने के लिए तैयार हूँ मुझे पता है कि मैं अपना सपना पूरा कीए भिना मरूंगा लेकिन मैं अनंद के साथ मरूंगा क्योंकि मैं अपने अंदर कैसा हूँ वो मेरी सफलता या असफलता पर निर्भर नहीं करता है बस इंसानों के साथ यही होना चाहिए कि अभी आप उम्मीद करते हैं कि बाहरी दुनिया वैसी हो जैसी आप चाहते हैं इससे पहले कि आप शान्त और आनन्दित हों ऐसा कभी नहीं होने वाला है सबसे सरल चीज जो आप कर सकते हैं यह है कि इस इंसान को आप शान्तिपूर्ण और आननदपूर्ण बना दें और फिर आप दुनिया के साथ काम कीजिए समय के नूसार लोग किस हद तक हमें अनुमाती देते हैं उस हद तक आपको यह समझना होगा इस दुनिया में बहुत ही महान लोग आए हैं आपने महात्मा के बारे में बात की, उससे पहले भी बुद्ध, कृष्ण, राम, ऐसे कई-कई संत आये हैं, बहुत ही शांदार इंसान इस दुनिया में आये हैं, लेकिन जब वो आये थे, अगर उनने कुछ कहा, तो ज्यादा से ज्यादा 25 लों को सुनाई देता था, क्योंक तो ये समय है, इनसानी चेतना को बदलने का ये समय है, ये समय है, जब एक इनसान क्या है, उसके पूरे रूप को, एक मानव समुदाय क्या है, उसके रूप को पूरी तरह से बदला जा सकता है, क्योंकि पहले कभी हम इस तरह से लोगों के साथ अपनी बात नहीं पहुंच यह मेरा सपना है, कि हम सबसे ज़्यादा, अभी तक की सबसे शांदार पीड़ी भी बनें, संभावना हमारे हातों में है, लेकिन एक संभावना और वास्तेविक्ता के बीच में एक दूरी होती है, कि हमारे पास साहस और commitment है, कि हम इस दूरी को चल सकें, आप एक युवावि पढ़ता कि आपके जीवन में क्या होता है तेखिए जीवन आपकी और क्या फेकता है आप वो तैन ही कर सकते लेकिन आप उससे क्या बनाते हैं ये सौप्रतिशत आपका है अगर इस एक चीज़ को आप अपने हाथों में ले लेते हैं तो आपने एक शान्ति पूर्ण और आनन्दित इंसान बनाया है जो की एक शान्ति पूर्ण और आनन्दित दुनिया की शुरुआत है आप सभी को बहुत-बहुत धन्यवाद स्थम्हाँ बसके अनिया है अनिया औराण भी अनिया है जुट्छाइब अजैने और ये जुट यह उनिया हैं और जबतिते हैं और रूर ये करिसे अपडिड़्यों इंद ट्रफट्दें ट्रबट करें हैं इंट इने वे जिए प्रिक ने पपर खात्या हैं वुट्ट टे अच्छिन चुल को सब्टेतलोर आट प्रिफ्टा को शीज़ और भीन व्यर् Tamamen, बदे और नही बेते हैं. सद्ग्यरक में, बजली है. क्याती है क्याती है. को बजले हैं, झेला समय चिछी बताई है. झाले हैं. झाले हैं. व श्यूश बंद तक्याम करेंद नहीं. but this time… But you tried the glasses. Sorry? You tried the glasses. Oh no, Matma Gandhi's glasses, you tried. I want to thank a few people. I want to thank my colleague Akriti, who did all the hard work to make this happen. I want to thank Sadhguru's group, the Isha Foundation. They did a fantastic job bringing in a lot of you, and we couldn't have done it without them. And thank you for that on behalf. And I want to thank my UNESCO Headquarters colleagues, who also worked very hard to make this a successful dialogue. And with that, I'm supposed to say that there's some stuff outside. So you need to pass the exhibition… You smell the food. It will… Ah, that's the… Just use your senses, and it will take you there. And I hope you enjoy that. It was courtesy of the Indian delegation to UNESCO. And thank you very much for coming out tonight, and wish you all the best. Thank you very much. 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 Thank you. Thank you very much for joining us, कर दो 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 झाल